हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रसायन विज्ञान विषय के थर्ड चैप्टर वैद्युत रसायन, जिसको हम इंग्लिश में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कहते हैं, इसके अगले टॉपिक का अध्ययन करेंगे। और वो टॉपिक है आपका वैद्युत रसायन सेल का निरूपण। तो इसमें हम वैद्युत रासायनिक सेल के निरूपण का अध्ययन करेंगे। तो आइए, सबसे पहले इसमें हमें सेल अभिक्रिया, तो सेल अभिक्रिया किसे कहते हैं, व्हाट इज़ सेल रिएक्शन. तो एक विद्युत रासायनिक सेल में एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कैथोड तथा एनोड भागों में होने वाली अर्ध अभिक्रियाओं के कारण होता है। जैसा आपको पता है कि एक सेल में दो अर्ध अभिक्रियाएं होती है, एक एनोड में होती है और एक कैथोड में होती है। तो ये आपने पहले की कक्षाओं में भी आपको पढ़ रखा है कि आपको पता होगा कि जो एनोड होता है उसमें आपका ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है और जो कैथोड होता है उसमें अपचयन की अभिक्रिया होती है। जब ये दोनों अभिक्रियाएँ मिल जाती हैं तो एक सेल का निर्माण होता है, तो उसे हम वैद्युत रासायनिक सेल कहते हैं। तो एक विद्युत रासायनिक सेल में एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैथोड तथा एनोड भागों में होने वाली अर्ध अभिक्रियाओं के कारण होता है। किसी सेल अभिक्रिया को दोनों अर्ध अभिक्रियाओं को जोड़ने पर प्राप्त किया जाता है। तो एक वैद्युत रासायनिक सेल के लिए अगर हम अर्ध अभिक्रिया लिखें, जैसे अर्ध अभिक्रिया है जेड एन, जिंक इलेक्ट्रोड है, उसको हमने चेंज किया जेड एन टू पॉजिटिव और प्लस आपका दो इलेक्ट्रॉन इसने क्या कर दिया आपका त्याग दिए, तो ये क्या हुआ आपका, ये हुआ आपका ऑक्सीकरण, ये हो गया ऑक्सीकरण। और ऑक्सीकरण कहाँ होता है आपका, एनोड पर, तो ये ऑक्सीकरण हो गया। उसके बाद सी यू टू पॉजिटिव था, उसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए और वो किस में चेंज हो गया, सी यू में, तो ये अपचयन हो गया, क्योंकि अपचयन में इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं, ये आपको पता होगा। और ये क्रिया कहाँ होती है, कैथोड पर, ठीक हो गया। उसके बाद इसकी जो सेल अभिक्रिया बनती है, अगर हम दोनों अर्ध अभिक्रियाओं को जोड़ दें तो इसमें क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाता है, तो हम पूरी अभिक्रिया जुड़ जाती है, Z N plus C U two positive reaction बनेगी Z N two positive plus C U copper. तो ये इसकी सेल अभिक्रिया। अब हम इसमें आते हैं सेल आरेख में। तो सेल आरेख एक विद्युत रासायनिक सेल के प्रतिरात-, प्रतीकात्मक निरूपण को सेल आरेख कहते हैं। सन उन्नीस सौ तिरपन में आई यू पी सी ने सेल आरेख को लिखने के लिए निम्न अवधारणाएं प्रस्तुत की, तो जो इस प्रकार है। तो पहला है, एक विद्युत रासायनिक सेल में एनोड जहाँ पर ऑक्सीजन क्रिया होती है बाएं हाथ बाएं हाथ पर तथा कैथोड जहाँ पर अपचयन क्रिया होती है दाएँ हाथ पर प्रदर्शित किया जाता है। तो जब भी हम एक वैद्युत रासायनिक सेल बनाएंगे तो उसमें एनोड जो है जहाँ पर ऑक्सीजन क्रिया होती है उसको हम बाएं हाथ की तरफ दिखाएंगे और जो कैथोड है उसे दाएं हाथ की तरफ दिखाएंगे। दूसरा पॉइंट है, एक क्षैतिज रेखा धातु इलेक्ट्रोड तथा विद्युत अपघट्य के मध्य सीमा को प्रदर्शित करने में प्रयुक्त किया जाता है। जैसे इसमें आपका जेड एन और एक क्षैतिज रेखा बना के जेड एन टू पॉजिटिव, तो एनोड अर्ध सेल है और ऑक्सीजन अर्ध सेल इसको हम कहते हैं। सी यू टू पॉजिटिव आपका एक क्षैतिज रेखा है सी यू तो कैथोड अर्धसेल और अपचयन अर्धसेल। तो ये धातु इलेक्ट्रोड जेड एन हो गया और जेड एन टू पॉजिटिव विद्युत अपघट्य हो गया। वैसे जेड एन एस फोर का सोल्यूशन होगा तो वो विद्युत अपघट्य हो गया। वैसे इसमें C U two positive electrode हो गया और ये कॉपर सल्फेट का इसमें विद्युत अपघट्य होगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा पॉइंट आता है, दो अर्धसेलों को पृथक करने में दो क्षैतिज रेखाओं लवण सेतु से प्रदर्शित किया जाता है। जैसे इसे बना रखा है जेड एन एक क्षैतिज रेखा जेड एन टू पॉजिटिव और दो क्षैतिज रेखा है सी यू टू पॉजिटिव और सी यू. तो ये बीच में जो बना है इसे लवण सेतु कहते हैं। तो ये प्रदर्शित करने का ढंग है। उसके बाद चौथा आता है, आयतन की सांद्रता को आयन के सूत्र के पश्चात कोष्टकों में लिखा जाता है। जब भी हम सांद्रता लिखते हैं, सांद्रता अभी आपका नैनो समीकरण आएगी तो उसमें हम सांद्रता लिखते हैं, तो वो सांद्रता को हम हमेशा आयन के सूत्र के पश्चात लिखते हैं। जैसे इसमें जेड एन एक क्षैतिज रेखा Z N two positive one M, इसकी वन एम सांद्रता है, वन मोलरता। तो इसके बाद लवण सेतु आ गया, C U two positive one M आ गया, इसमें एक मोलरता इसकी सांद्रता होगी और सी यू आ गया। तो ये इसके नियम है आपका सेल आरेख को बनाने के नियम है। इसके बाद हम इससे एक संबंधित आंगिक उदाहरण को समझ लेते हैं। जैसे कि आपको प्रश्न दे रखा है, निम्नलिखित सेलों के लिए एक सेल अभिक्रिया लिखिए। तो पहला है एफ ई, एक क्षैतिज रेखा एफ ई टू पॉजिटिव और लवण सेतु एच टू एस फोर और ये आपके एक क्षैतिज रेखा एच टू हो गया। तो इसके लिए हमने क्या करना है, सेल अभिक्रिया लिखनी है। तो सर्वप्रथम हमने ये लिखा, उसके बाद हम इसमें क्या बनाएंगे, इसकी अर्ध, इसके बनाएंगे ऑक्सीकरण अर्ध सेल बनाएंगे, इसका इसका बनाएंगे ऑक्सीकरण अर्ध सेल, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण अर्ध सेल। तो ऑक्सीकरण अर्ध सेल अगर हम इसका बनाएंगे तो ऑक्सीकरण में आपको पता है ऑक्सीकरण अर्ध सेल कहाँ होता है, एनोड पर होता है। तो ये आपका एनोड हो गया, तो इसको हम एनोड भी लिख सकते हैं। तो ये क्या बन जाएगा आपका एफ ई जो है वो किस में चेंज हो रहा है, एफ ई टू पॉजिटिव में, ठीक हो गया। और इसने दो इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए, प्लस करके दो इलेक्ट्रॉन त्याग दिए, तो ये ऑक्सीकरण हो गया। उसके बाद हम इसी में बनाएंगे अपचयन अर्ध सेल, अपचयन, अपचयन अर्ध सेल, ये हो गया आपका कैथोड में। अपचयन कहाँ होता है आपका, कैथोड में, तो ये कैथोड हो गया। तो इसमें क्या होगा, जो H two S O four को अगर हम तोड़ेंगे तो ट्वाइस एच और S O four two negative में चेंज होगा, तो हम इसको लिख देंगे ट्वाइस एच पॉजिटिव प्लस ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा, क्योंकि इसमें अपचयन में जो होता है कैथोड में आपका ऑक्सीकरण के इसमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण होते हैं, तो ये हो जाएगा एच टू में चेंज हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस में चेंज हो जाएगा, ठीक हो गया। तो ये अपचयन अर्ध सेल होगी। अब हम इसके जो बनाएंगे सेल अभिक्रिया बना देंगे। तो जब हम सेल अभिक्रिया लिखेंगे, सेल अभिक्रिया मतलब होता है ऑक्सीजन और अपचयन को हम जोड़ देते हैं, सेल अभिक्रिया। तो जब सेल अभिक्रिया बनाएंगे तो ऑक्सीकरण एनोड और कैथोड को जोड़ देंगे, मतलब ऑक्सीकरण अर्ध सेल और अपचयन अर्ध सेल को जो जोड़ देंगे तो इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो हमारे पास समीकरण क्या बन जाएगी, एफ ई Plus twice H positive reaction बनेगी F E two positive plus H two तो ये सेल अभिक्रिया होगी। इस प्रकार से आपने इसको ये आपने एक सेल अभिक्रिया, सेल से आपने क्या बनाई, एक सेल अभिक्रिया बनाई। इसके बाद हम इसका दूसरा उदाहरण ले लेते हैं। दूसरा उदाहरण है जेड एन एक सहज Z N S four लवण सेतु ए जी एन ओ थ्री और एक सहज ए जी। अब इसके लिए हमने सेल अभिक्रिया बनानी है। तो सर्वप्रथम हम फिर से वही करेंगे आपका जो हमने पहले किया था, ऑक्सीकरण अर्ध सेल, ऑक्सीकरण अर्ध सेल। तो ऑक्सीकरण अर्ध सेल आपका जेड एन जो है वो जेड एन टू पॉजिटिव में चेंज हो रहा है, जेड एन टू पॉजिटिव। तो इसका मतलब इसने दो इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए आपका, त्याग दिए, क्योंकि हम इसको जेड एन को अगर हम अपघटित करेंगे तो Z N two positive और S O four two negative में टूटेगा। तो ये हो गया आपका एनोड, ठीक हो गया। इसके बाद दूसरा बन जाएगा अपचयन अर्ध सेल, अपचयन अर्ध सेल जिसको हम क्या कहते हैं आपका कैथोड। तो ये देखिए आप कैथोड हो जाएगा। तो इसमें एजी जो है, एजी पॉजिटिव, क्योंकि ए जी एन ओ थ्री को अगर हम तोड़ेंगे तो A G positive N O three negative है, तो ए जी पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा ये, तो ये बन जाएगा, चेंज हो जाएगा ए जी में। तो ये हो जाएगी समीकरण एक और ये हो जाएगी समीकरण दो। अब इसमें इलेक्ट्रॉनों को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन लिया है, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन त्यागे हैं, तो बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे, जो समीकरण दो है उसको हम दो से गुणा कर देंगे। तो समीकरण जो दो आई आपके पास अपचयन वाली, समीकरण दो को दो से गुणा करने पर, दो से गुणा करने पर, तो इसको जब हम दो से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आपका twice A G positive plus two electron, तो ये हो जाएगा ट्वाइस ए जी। ये समीकरण तीन हो गई। अब हमारे पास इलेक्ट्रॉन बैलेंस होंगे, तो अब हम अब हम बना देंगे इसमें आपकी क्या बना देंगे, इसको सेल अभिक्रिया लिख देंगे। तो इन दोनों को समीकरण एक और तीन को जोड़ देंगे तो सेल अभिक्रिया हमारे पास क्या आ जाएगी, सेल अभिक्रिया, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कट जाएंगे तो हमारे पास सेल अभिक्रिया आ गई आपकी Z N plus twice E G positive, reaction बन गया Z N two positive plus twice E G. तो इस तरीके से हमने आपके सेलों से सेल अभिक्रिया बनाने का अध्ययन किया। तो इसी प्रकार आप और भी उदाहरणों को देखेंगे और भी सवालों को देखेंगे और उनको हल करने का प्रयास करेंगे। Thank you.